अब पाँच साल के बच्चे को भी पहली कक्षा में Admission मिल जाएगी। दरअसल पूरा मामला आपको बता दें, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत केवल छह साल का बच्चा ही पहली कक्षा में Admission ले सकता था, जिसको लेकर पेरेंट्स जो हैं वो परेशान भी दिख रहे थे। जिनका बच्चा छह साल का नहीं हुआ था, उनके बच, उन बच्चों को पहली कक्षा में Admission नहीं मिल रही थी। इसको लेकर जम्मू में कुछ विरोध भी देखने को मिला था और इस मांग को उठाते हुए भी कुछ पेरेंट्स दिखे थे। लेकिन अब directorate of school education Jammu का एक आदेश पारित हुआ है, जिसमें रिलैक्सेशन देते हुए अब पाँच साल के बच्चे को भी, जो 31 मार्च 2023 तक पाँच साल का हो गया है या उससे ज़्यादा जिसकी उम्र है, वो पहली कक्षा में वो बच्चा Admission ले सकता है। तो एक बड़ी रिलैक्सेशन जो है उन पेरेंट्स को, उन बच्चों को मिली है जिनकी उम्र छः साल नहीं हुई थी, जो पहली कक्षा में Admission तो लेना चाहते थे लेकिन उन्हें Admission नहीं मिल पा रही थी। जिन बच्चों की उम्र अब 31 मार्च 2023 में पाँच साल की हो गई है, पूरी कर चुके हैं या इससे ज़्यादा है, वो बच्चे अब पहली कक्षा में Admission ले सकते हैं। 2023-24 सेशन में पहली कक्षा में वो बच्चे Admission ले सकते हैं। काफ़ी पेरेंट्स जो हैं वो परेशान दिख रहे थे और इस मुद्दे को अंदर खाने उठा भी रहे थे और उन तमाम पेरेंट्स को एक रिलैक्सेशन दी गई है। Directorate of school education Jammu की तरफ से कुछ देर पहले एक आदेश पारित किया गया है, जिसमें साफ तौर पे ये कहा गया है कि इस साल जो है वो 31 मार्च 2023 तक जिन बच्चों की उम्र पाँच साल या इससे ज़्यादा हो गई है, वो बच्चे पहली कक्षा में Admission ले सकते हैं। नेशनल एजुकेशन जो पॉलिसी है उसके तहत ये नियम था कि छः साल का बच्चा ही Admission पहली कक्षा में ले सकता है। इसी के चलते बहुत से ऐसे बच्चे थे जिनकी उम्र छः साल नहीं हुई थी, लेकिन वो पहली कक्षा में Admission लेना चाहते थे, लेकिन Admission उन्हें मिल नहीं पा रही थी। अब उसी में रिलैक्सेशन दी गई है। और आपको बता दें कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है उसके तहत हो सकता है कि ये रिलैक्सेशन इसी साल के लिए हो, अगले साल से फिर से वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत ही नियम अपनाए जाएं, लेकिन इस बार रिलैक्सेशन जो है वो दी गई है। और 31 मार्च 2023 तक जिन बच्चों की उम्र पाँच साल या उससे ज़्यादा हो गई है, वो बच्चे अब Admission ले सकते हैं। कुछ स्कूल वाले भी परेशान थे कि Admission दें या नहीं दें, क्योंकि नियम जो था वो छः साल से ज़्यादा के बच्चे या छः साल पूरी कर चुके विद्यार्थियों को ही पहली कक्षा में Admission दी जा सकती थी। लेकिन अब उन बच्चों को, उन पेरेंट्स को रिलैक्सेशन देते हुए ये आदेश निकाला गया है कि पाँच साल के बच्चे भी पहली कक्षा में Admission ले सकते हैं और दो तीन साल उन बच्चों को वो प्री क्लासेस जो होती हैं, उनमें भी वो बच्चे पढ़े हों और उसके बाद अगर 31 मार्च 2023 तक उनकी उम्र पाँच साल हो गई है तो वो अब Admission ले सकते हैं। ये एक अच्छी खबर थी उन पेरेंट्स के लिए, उन बच्चों के लिए जो इस बार 2023-24 के सेशन में पहली कक्षा में Admission बच्चे जो लेना चाहते थे या फिर उनके परिवार वाले अपने बच्चों को दाखिला दिलाना चाहते थे, लेकिन उनको Admission नहीं मिल रही थी। धन्यवाद।